इधर मध्यप्रदेश में कांग्रेस पार्टी गुपचुप तरीके से चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। भोपाल में पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने बताया कि पीसीसी चीफ कमलनाथ के निवास पर लगातार बैठकें हो रही हैं और चुनाव को लेकर रणनीतियाँ भी बन रही है। हम एक्चुअल में भरोसा करते हैं। सॉफ्ट हिंदुत्व के मुद्दे पर सज्जन सिंह ने कहा कि हम अपने आप को किसी धर्म का ठेकेदार नहीं बताते, लेकिन बीजेपी से हम ज्यादा धार्मिक हैं।
मध्य प्रदेश में 27 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं। कांग्रेस के मुख्य रणनीतिकार सज्जन वर्मा जो रोजाना कमलनाथ जी के आवास पर जो बैठकें हो रही हैं उसमें शामिल हो रहे हैं और खास रणनीतियां बन रही हैं सर, लेकिन ये बैठकों की हिडन पॉलिसी क्यों हम लोगों को जानकारी नहीं मिलती है?
हम तो चाहते हैं तमाम सारी गुप्त रहें चीज़ें। आज भी किसी अखबार में मैं पढ़ रहा था कि कांग्रेस बड़ी पीछे है, वर्चुअल रैली बीजेपी कर रही है, फला कर रही है, बड़ा संबोधन कर रहा है। बात यह कि हम बड़े गुप्त रूप से कल भी हमने जौरा और सुमावली दो विधानसभा की बैठकें की, वन टू वन, वहाँ के सारे लोग आते हैं, चार पाँच घंटे बैठक चलती है। तो हम अपने काम में लगे, हमें ना दुनिया को दिखाना है ना कुछ करना है, हमें तो विजय श्री हासिल करना है। सच और झूठ में लोग फ़र्क महसूस करें, ये समझाने की कोशिश है।
आपने कांग्रेस के कई दौर देखे हैं, लेकिन अब जो कांग्रेस है बदली बदली नजर आती है, चाहे सॉफ्ट हिंदुत्व की बात हो, सारे विंग्स की एक्टिवनेस की बात हो, सोशल मीडिया पे जोर हो।
ये लोगों का सोचना है। ये वो धर्म के ठेकेदार जिनके घर के पास का मंदिर भी कभी साफ नहीं होता, ना कभी वो वहाँ माथा टेकते हैं, लेकिन राम मंदिर बने उसकी बात ज़रूर करते हैं। ये छद्म ठेकेदारों को बताने के लिए कि तुमसे ज़्यादा बड़े धर्मावलंबी हम हैं, अपने धर्म को मानने वाले हम हैं। और कमलनाथ जी यदि पूजा करते हैं, भगवान हनुमान चालीसा कराते हैं, यदि भगवान कृष्ण का जन्मदिन मनाते हैं, इसमें गलत क्या है भाई? सनातन धर्म को मानने वाला हर व्यक्ति अपने भगवान की पूजा करता है, मुस्लिम अपने त्योहारों पे इबादत करता है, लेकिन ये छद्म धर्म के ठेकेदारों के पेट में दर्द हो रहा, बदली हुई कांग्रेस नहीं है। हम दिखाते नहीं थे, अब समय बदला है, परिस्थिति बदली है, दिखाना भी पड़ रहा है।
तो सज्जन वर्मा कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री हमारे साथ थे। उन्होंने कहा कि बदलाव नहीं आया है, लेकिन पहले कांग्रेस पार्टी दिखाती नहीं थी, लेकिन अब समय की मांग है कि हम हमारे धर्म को लेकर कितने सजग हैं, जागरूक हैं, ये दिखाना भी पड़ रहा है। कैमरामैन विजय शेचकर के साथ बंसल न्यूज़ के लिए भोपाल से वासु चौरे।